जस्मित सिंग आडवोकेट और रेकर्ड आमसुत अच्छो दी जे मेटर्टी को डिल कर चिले सुप्रीम कूट रे तापाईं लड़े ही कर थीले तो निश्वी तो हब ऐसे केउप पॉइंट रोखी तीले कोट रे और कोट वर्तवान कोड अड़ दी चुन दी जा आमपाखर शुचन रही ची तिनी मास वर्तवान स्टे लागी ची जोटा की राज्यों पाईं कोड़ा ख़बर एबंग राज्यों सरकारं कोड़ा जटका ब पाई रखे थे और कोट ने क्या वोलें देखे सुप्रीम कोट की जो बेंच थी वो उनरेबल जस्टिस अब्दुल नजीर द्वारा हेड़ेट थी जो हमने हाई कोट में पेटिशन करी थी वो हमने ये कही थी कि जो उडिसा का उडिसा युनिवर्स्टी अमेंडमेंट एक है जो सन 2020 का है वो यूजी सी के जो रेगुलेशन है 2018 उनके खिलाफ है उनको मानने नहीं करता है और जो यूजी सी के रेगुलेशन में वाइस चांसलर के सेलेक्शन का प्रोसीजर है और भी बहुत सारे दूसरे प्रोसीजर है उनकी खिलाफत में एक उडिसा ने युनिव पहले इसे उरिषा हाई कोट में चैलेंज किया। उरिषा हाई कोट ने कहा कि यह जो उरिषा अमेंडमेंट एक्ट है यह आर्बिटरी नहीं है और यह बिल्कुल ठीक है। अगर इस तरीके से स्टेट अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा UGC के रेगूलेशन को बायपास किया जाएगा आज सुप्रीम कोर्ट में हमने यही आर्ग्यू किया और सुप्रीम कोर्ट के सामने जो मूल प्रश्ण था वो यह था कि क्या UGC regulation जो binding है उनको state act के द्वारा modify किया जा सकता है उनके counter में कोई अलग provision लाया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट ने आज इस पे preliminary hearing करी किया उन्हें बोला गया कि आप चार वीक के अंदर अपना जवाब फाइल करिए जो सुप्रीम कोर्ट petition है उसके उसके खिलाफ पिटीशन का जवाब दीजिए और तीन महीने तक जो URISA High Court का judgment था जिसने यह कहा था कि URISA University Amendment Act 2020 बिलकुल ठीक है तीन महीने तक उस judgment पे stay लगा दिया सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि इस मामले में अगली सुनवाई दो महीने के बाद की जाएगी आज सुप्रीम कोर्ट का summer vacation से पहले आखरी दिन था दो महीने बाद सुप्रीम कोर्ट की summer vacation खतम हो चुकी होंगी और उस समय सुप्रीम कोर्ट और उडिसा हाई कोट के judgment की validity चेक करेगी एक्जामिन करेगी कि क्या वो judgment सही था या गलत चार वीक के अंदर state of उडिसा को कहा गया है कि चार वीक के अंदर आप जवाब दायर करें अब बताये कि UGC के लिए एक थ्रेटेंड था कि यह आमेंडमेंट जो पास की हैं तो उग कौन्सा क्लॉस था UGC के लिए क्या मतलब जो आफटमेंट को लेकर जो आप बता रहें उसको थोड़ा सार बिश्तार रूप से बताएंगे कि उग कौन्सा क्लॉस था जो UGC के लिए खत्रा था वो ठीक नहीं होगा उस अमेंडमेंट एक में कम से कम दस प्रोविजन्स ऐसे थे जो UGC के रेगुलेशन के खिलाफ हैं जैसे मैं आपको एक एक एग्जामपल समझाता हूँ आपके ओडियन्स के लिए UGC ने कहा था कि जो युनिवर्स्टीज होंगी उनके वाइस चांसलर का अपॉइन्मेंट किसी एक तरीके से होगा ABC और जो सेलेक्शन कमीटी होगी उनमें ABC मेंबर होंगे जो उरिसा का युनिवर्स्टी अमेंडमेंट एक था उन्होंने कहा कि नहीं जो सेलेक्शन कमीटी होगी उसमें ये ABC मेंबर नहीं होंगे एक मेंबर डी नॉमिनेट होगा जो स्टेट अफ उरिसा का ब्यूरेक्रेट होगा तो इस तरह के बहुत सारे वेरियेशन थे जो उरिसा युनिवर्स्टी अमेंडमेंट एक में थे हमने इन वेरियेशन में से कुछ वेरियेशन आज प्लिनरी हेरिंग थी हमने इन में से कुछ वेरियेशन सुप्रीम कोर्ट के सामने उनको दिखाए उनको बताए कि ये वेर है एक मूल कोश्चन कि क्या UGC के Regulation को इस तरीके से वेरी किया जा सकता है इस पे नोटेस दायर किया यह हमारी Petition थी इस पे नोटेस दायर किया और अब state से जवाब मांगा है अगे क्या करवाई करेंगे क्योंकि त्रीन महीना अभी preliminary stay किये अगर आगे इसको बढ़ाने के लिए डिमांड करेंगे क्योंकि दू महिने के बाद फिर जो भी हेरिंग होगा तो आगला मतलब कैसे आप प्रिपेर होंगे फिर देखिए ऐसा है कि अगर दो महिने की हेरिंग के बाद फाइनल जजमेंट आ जाता है चाहे वो UGC के पक्ष में हो चाहे वो स्टेट ओफ उडिसा के पक्ष में हो तब तो वो फाइनल जजमेंट बाइंडिंग होगा परन्तु किसी कारणवश अगर ये हेरिंग दो से तीन महिने के अंदर कंक्लूड नहीं हो पाती तो अव्यस सी बात है हमें एक एप्लिकेशन दायर करके इस तीन महिने के स्टे को एक्स्टेंड कराने की कोशिश करेंगे एस पर लो अधर गंटाए कि मां घंटे परे शुपरिम कुटर स्पस्ट अडर कपी आमपाखर आसीबो जे एक्च्वाली मानेवर कुट कंड निर्देश दीच दी